जार्खण में किसे मिलेगा 25 रुपए सस्ता पेट्रोल प्यूस जैन चापेमारी मामले में 23 किलो सोने का सच आफिर क्या है और बिहार की रड़ाई सरकार गिराने पर क्यूं आ चुकी है राश्ट्रो राज्योस जुड़ी बड़ी खबरे आप देखे टॉप 9 देश कारोबारी प्यूस जैन के खिलाफ अब DRI ने कस्तम आक्ट के तहट के ज़र्ज किया है प्यूस जैन के घर से 23 किलो सोना जप्त किया गया था ऐसे में DRI अब गोल्ड की स्मगलिंग के आरोपो की जाच करेगी प्यूस जैन के घर पर सोना दुबाई से आया था प्यूश जैन के एरेस्ट मेमो की एक्स्क्लिूजिव डिटेल के मुताबक उसकी कम्पनियों में केबल 21 करोड का लेंदेन दिखाए गया है प्यूश की कम्पनियों में 4 साल में 177.47 करोड का लेंदेन हुआ प्यूश जैन ने हर साल 45 करोड की GST की चोरी की कानपूर में दो और कारोबारियों के यहां GST की रेट पड़ी है मयूर वनस्पती के मालिक सुनील गुपता और शिखरपान मसाला के मालिक प्रमीन जैन के ठिकाने पर छापा पड़ा है GST इंटेलिजन्स की तीम में छापे मारी कर कई दस्तवे जब्त किये है जीतनराम मांची को लेकर RJD ने बड़ा दावा किया है मृतुन्जे तिवारी के मताबिक नए साल में मांची नितीश सरकार से अलग होंगे नितीश सरकार में मांची का दम घुट रहा है बीजेपी नेतार नीरज बबलू के बयान के बाद कल मांची की पार्टी ने सरकार गिरानी की धम की दी थी कोरोना धर्म नहीं डेखता, जाथ नहीं देखता अमीर गरीब उच नीच नहीं देखता कोरोना कोरोना सिर्फ मौका देखता है लेकिन आप उसे मौका मत दीदिये बस इतना कीजिए जब कभी दफ्तर से बाजार से घर लोग किए तो इतना खयाल जरूर रखिए कहीं आपके साथ कोरोना आपके घर तो नहीं जा रहा बुलिये मत, कोरोना अभी जिन्दा है